अपने उसे खास प्रोग्राम में आज की दिन हम वास्तु शास्त्र की बात करते हैं वास्तु के आधार पर ही हम अपना जीवन जीते भी एं जिन्दगी हमारी से जहतो सुखद अनुभूती का एहसास हमको कराने लगती है कई बार आपने देखा होगा हिंदु धर्म में या फिर हमारे शास्त्रों में बिल्ली को अशुम माना जाता है लेकिन आपको ये भी बता दें कि बिल्ली का कुछ ऐसे आसान उपाय करके हम काफी ज़्यादा माला माल बन स चाहिए और किस किस चीज में ये फैदे मंद होती है और किस से बहुत ज़्यादा धन का लाव होता है तो चलिए आपको बिना देरी की बताते हैं आखिर कौन से है वो खास का आर्थिक उन्नती के लिए घर अथवा वारिक आपका जो व्यपारिक प्रस्ठान है उसमें आप कहीं न कहीं पीले रंग की बिल्ली आपको जरूर रखनी चाहिए ये लाव आपको प्रदान कराएगी वहीं नीले रंग की बिल्ली भी धन में व्रधी करने वाली मानी जाती है इसके लिए सबसे उत्तम दिशा है दक्षिर पूर्ग दिशा जिसे धन की दिशा भी कहा जात अगर आप इसे दिशा में बिल्ली को रखेंगे तो आपको लाव जरूर होगा, फाइदा जरूर होगा, आप अपनी जिन्दगी में काफी कुछ अलग कर पाएंगे, अगर इस दिशा में लखी केट रखना संभव नहीं है, तो आप उत्तर पूर में इसे रख सकते हैं, ये अपको बता दें, हरे रख की बिल्ली भी घर में काफी ज्यादा सौभाग का प्रती कराती है, और इनको बहुत ज़ादा लाव भी पहुचाती है, वहीं लाल रख की बिल्ली को दक्शिर पश्श्ण दिशा में रखने से रोमान्स में भागे का साथ मिलता है, और आप भूती का एहसास कराएगा तो ये आसान उपाय अपने घर में आप करके लखी केट को रखके बहुत ज़्यादा माला माल बन सकते हैं तो दर्शको आज की इस खास प्रोग्राम में बस इतना ही हम फिर आज रहोते हैं किसी अनजानकारी के साथ तब तक के लिए आप देखते रहिए और बने रहिए नेक्स्ट नाइन वक्ति सागर के साथ नमस्कार